जब छोटे थे तो लड़ाई होती थी एक कहता था मा मेरी है दूसरा कहता था नहीं मा तो मेरी है फिर चलो पिर मा से पूछ लेते हैं मा किसकी है और जब मा से पूछते तो मा हंस कर टाल देती क्योंकि उसे पता था कि एक वक्त वो भी आएगा अब लड़ाई इस बात की है कि मा तेरी है, मा तेरी भी है एक कहता मैंने पहला महीना गुजारा है मुझे पता है मेरे बच्चे कितनी आजमाईश में रहे हैं मेरे बच्चों की नींद डिस्टरब्ट रहती है मात की जन्नत थी, आज वो ही माँ बच्चों की नवजवान था जो अपनी माँ को यतीम खाने में छोड़ाया आज हमारे हाँ भी ओल्ड पीपल हॉम बन गए जब माँ बाप बुड़े हो जाएं तो तुम जाकर उन्हें जमा करतो क्या हमने ये दिन भी देखने थे खैर वो जमा कराया और इंसामिया को नंबर दे आया जब माँ मरने लगे तो मुझे फोन कर लेना खैर उसका वक्त आखिर आन पहुँचा और कहा माँ मरने के करीब है और मुलाकात के शौक में तुम से मिलना चाहती है वो पहुचा और माँ से कहा के माँ तेरी कोई खाहश हो तो बताओ जो मैं पूरा कर दूँ माँ ने जवाब दिया के बेटा ये यतीम खाना जहां तू मुझे छोड़ गया था इसके कुछ पंखे खराब है जब जुन जुलाए की गर्मी आती है तो बुड़े माँ बाप गर्मी से जुलस उठते है अगर तेरे पास पैसे हो तो यहां के पंखे तबदील करवा देना वो कहने लगा के माँ अगर मैं अब पंखे तबदील करवा भी दूँ तो तुझे क्या फाइदा पहले बताया होता तो मैं पंखे तबदील करवा देता तुझे भी कुछ फाइदा हो जाता मा की महबत तो देखें मा ने का बेटा मुझे पंखे अपने लिए नहीं चाहिए मैं तो डरती हूँ जब तू कल बुड़ा होगा तेरी आुलाद तुझे यहां छोड़ जाएगी तो मुझे कबर में भी सुकून नहीं आएगा अगर मेरे लाल को गर्मी लगेगी मुझे पंखे अपने लिए नहीं चाहिए बेटा मुझे तेरे लिए चाहिए एक बुड़ा बाप था जो मुबाइल उठाकर मुबाइल वाले के पास चला गया और उसे कहने लगा के बेटा ये मुबाइल ठीक कर दो जरा नवजवान ने मुबाइल देखा और कहा के बाबाजी मुबाइल दो ठीक है बुजरिक ने कहा के जरा ध्यान से देखो बेटा ये मोबाईल खराब है दूसरी मरतबा जब देखा और बाबा जी से फरमाया कि बाबा जी ये मोबाईल तो ठीक है बाबा जी ने मोबाईल पकड़ा और आँखों में मोटे मोटे आंसों आ गए और हिच्कियां लेता हुआ मोबाईल वाले से कहने लगा कि बेटा अगर ये मोबाल ठीक है तो मेरे बेटे की काल क्यों नहीं आती मैं सारा दिन कान को लगा कर बेठा रहता हूँ मेरा बेटा मुझे कभी तो काल करेगा लेकिन इस पर मेरे बेटे की काल नहीं आती बुड़े माबाप हैं मांगना बुरी बात है लेकिन मैं सोचता हूँ जब सिगनल पर ब्रेक लगती है जब बूढ़ा हाथ मेरे शीशे के सामने आता है आखिद दिल में ख्याल तो आता है ये साथ साल की माई है इसकी भी कोई उलाद होगी कोई इसका भी बेटा होगा लेकिन ये आज सड़क पर बैटकर मांगने पर मजबूर है माँ बाप क्या मांगते हैं मुझसे नमाज खतम होती है तो सारे लोग उठकर घर चले जाते हैं एक साथ साल का बुढ़ा मस्जद में बैठा रहता वो उठकर घर नहीं जाता क्यों उसे पता है कि मेरी घर में किसको जरूरत है वो मस्जद में बैठकर कारी साहिब के साथ वक्त उजार लेता वो अपने बेटों के पास नहीं जाता चार बेटे बैठे हो घर में और किसी बात पर मुशावरत हो रही हो हर कोई आगे बढ़कर अपने दिल की राय देता लेकिन एक बुढ़ा बाप है जो चुप बैठा वो नहीं बताता अपने दिल की बाप उसे पता है कि मेरी बात की क्या हैसियत और क्या आवकात दो दिन से मा सोच रही है मेरी दवाई खतम है और मैं किस बेटे को किस तरह कहूँ कि बेटा मेरी दवाई खतम है और मेरे जोडों में दर्द बड़ा बढ़ गया है तकलीफ इतनी बढ़ गई है और मैं सोचती हूँ मैं तुम से कैसे कहूँ वो बेटा जो दोस्तों में दोजार का डिनर करके आता है मा की दवाई की खबर लेने के लिए ना उसके पास वक्त है ना उसके पास सोच है ना ही पैसे है मैं नوجवान उसे कहता हूँ कि आज तुम्हें बुरा लगता है तुम कहते हो मैंने ये करना मैंने वो करना तुम्हें माबाप का टोकना बुरा लगता है तो एक वक्त आएगा जब घर से चार पाई उठ जाएगी वो चार पाई जो तुने उठाकर घर के सैन में रखती थी कि मेरे बच्चों की नींद डिस्टरब होती है एक वक्त आएगा वो चार पाई जब उठ जाएगी तो घर में चिराग लेकर भी ढूंडेगा मुझे मा मेरी मिले मैं मशौरा करूँ मेरा बाप मुझे मिले मैं उससे पूछूँ कि मुझे बताएं कि जिन्दगी कैसे गुजारूं उस वक्त घर तुझे खाने को आएगा लेकिन उस वक्त का पच्ताना कुछ काम नहीं आएगा अपने माबाप की गदर कर लो और माबाप धक्ये खाकर जिन्दगियां गुजार रहे हैं अपने घरों में अजनबी बने बैठे हैं ये वो दुखडा है जिसका हम आज इजाला कर सकते हैं अपने वालदें को यतीम खानों में जमा ना करो अपनी जन्नत को दूसरों के उपर मत डालो इस जन्नत की गदर कर लो सारी जिन्दगी पैसे कमाने के लिए है लेकिन आज इनकी गदर कर लो माबाप पे सब कुछ लुटा दो खुद भूके रह लो लेकिन माबाप को रुस्वा ना करो आईए अपने वालदें की कदर कर ले अपने वालदें की गदर कर ले आपको कहे हुए जमलों पर और कही हुई बातों पर तौफीक ए अमल अता फर्माए बस ये दौा है कि जिसके वालदें फौत हो चुके हैं इस वीडियो को शेयर जरूर करें हो सकता है आपके एक शेयर से ये बात किसी के दिल में उतर जाए अगर अबी तक आपने हमारा बेज और चैनल प्यारा इसलाम जुएन नहीं किया तो अभी जुएन करें ताके ऐसी मालूमाती और दिल्चस्प वीडियोस आप तक पहुँचती रहें जजाकल्ला, अस्सलाम अलाईकुम वर्हमतुल्लाह वबरकात।